नमस्कार कैसे हैं आप लोग मैं पटित्नरेंद्र पाध्या लाइव हिंदुस्तान के जोतिश्य कारिकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले आप लोग 9 अगस्ट 2030 की घ्रह स्थिति देखते हैं राहू और गुरू मेश राशी में रात्ह काल में चंद्रमा देश मे रहेगा तद्वास्ट बिर्षप में प्रबेश्ट कर जाएगा सुळ और शुक्र करट राशी में जहां शुक्र वकरी हैं बुद्ध और मंगलAtयजह में केतू तुला राशी नहीं प्रवक्रिशनी कुम्ह राशी के गोचर में चल रहे हैं राशियों पर क्या प्रभाव देंगे आइए देगे मेश राशी धनका आजमन बढ़ेगा कुटुम्बों में बृधि होगी मन संकूल रहेगा मांसिक शंचलता पे नियंतरों रखेगा कि बाकी प्रेम संतान प्रवक्रिशानी दूर होगी आपका कद बढ़ेगा समाज में सराहे जाएंगे स्वास्त पहले से बेहतर होगा प्रेम संतान अच्छा व्यापार भी अच्छा काली जी को प्रणाम करते रहे हैं मिथो राशी खर्च की अधिकता मन को परिशान करेगी चिंताकारी अमंध्यम व्यापारी मध्यम रहेगा सफेद बस्तू-पास रख कर नागमन भडएगा मेन्संतान के स्थि इचछी रहेगी व्यापार अच्छा रहें यात्र मिलाब होगा शुब समाचार की प्रापती होगी सुखद दीन कहा जएगा लाल बस्तू-पास स्वास्त थोड़ा समध्यम प्रेम संतान अच्छा व्यापार भी अच्छा प्रेम व्यापार अच्छा दिख रहा है सफेद बस तु पास रखे तुला राश परिस्थितिया प्रतिकूल रहेंगी किसी परिशानी यह पढ़ सकते हैं चोड़ चेपेट लग सकता है स्वास्त मध्यम प्रेम संतान ठीक ठाग व्यापार भी ठीक रहेगा काले जी को प्रणम करते रहे रचेक राश जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा प्रेमी प्रेमी का की मुलाकात संभव है स्वास्त अच्छा प्रेम संतान अच्छा व्यापार भी अच्छा संतान के सेहत पे थोड़ा ध्यान देने क्यों शक्ता जरूर हो सफेद बस तु काली मंदिर में अर्पित करें और शुक होगा भाउक्ता पे काबू रखें बच्चों के सेहत पे ध्यान दें प्रेम में तुतुमे में का संकेत हैं विद्यार्थ्यू के लिए अच्छा समय रहेगा स्वास्त ठिक्ठा प्रेम संतान मध्यम व्यापार भी अच्छा रहेगा काली जी को प्रणाम करते दें कुम्भराश भूमिभावन वहान की खरदारी संभव है भर में कुछ उत्सव सा माहौल रहेगा स्वास्त मध्यम प्रेम संतान अच्छा व्यापार भी अच्छा लेकिन कलह से बचें हरी बस्तु पास रखें में डाशे व्यापारिक सफलता मिलेगी अपनों का साथ होगा उर्जावान बने रहेंगे स्वास्त मध्यम प्रेम संतान अच्छा व्यापार भी अच्छा पीली बस्तु पास रखें नाश्कार कि अगे कि